एक दिन एक चित्रकार Vijaynagar के राजा कृष्णदेव राय के राजमहल जा पहुँचा। रात्रि का समय था और राजा अपने परिवार के साथ भोजन कर रहे थे। चित्रकार ने राजा का चित्र बनाने की आज्ञा मांगी। तब राजा ने उससे कहा, इस समय मैं अपने परिवार के साथ भोजन कर रहा हूँ और तुम इस दृश्य का सुंदर सा चित्र बनाओ। चित्रकार ने अपनी तूलिका से चित्र बनाना आरंभ कर दिया। अभी चित्रकार ने खाने की स्वादिष्ट चीज़ों का ही चित्र बनाया था कि राजा उठ खड़े हुए और चित्रकार के पास आकर बोले, चित्रकार, देखो तो चित्र कैसा बना है। चित्रकार का चित्र अधूरा था। चित्र में खाने पीने की सामग्री के अलावा मात्र राजा के पांव ही बने हुए थे। राजा को यह देखकर गुस्सा आ गया और उन्होंने पहरेदारों से उस कलाकार को राजमहल से बाहर निकालने का आदेश दिया। चित्रकार को अपना अपमान सहन नहीं हुआ। अगले दिन वह बाजार में खड़े होकर राजा के विषय में उल्टी सीधी बातें बोलने लगा। संजोग से उसी समय तेनालीराम वहां से गुजर रहा था। भीड़ देख वहीं खड़ा हो गया और उसकी बातें सुनने लगा। तेनालीराम ने चित्रकार की बातें सुनी और चित्रकार के पास जाकर धीरे से कहा, तुम राजा से अपने अपमान का बदला लेना चाहते हो तो मेरे साथ चलो। तेनालीराम की बात मानकर चित्रकार चुपचाप उसके घर चल पड़ा। तेनालीराम ने उसे अपनी योजना बताई। फिर सारी रात चित्रकार तेनालीराम का चित्र बनाता रहा। सुबह सवेरे ही तेनालीराम ने वह चित्र ले जाकर राजमहल में दीवार के सामने खड़ा कर दिया। चित्र को देख प्रत्येक दरबारी को लगा कि स्वयं तेनालीराम वहां बैठे हुए हैं। सुबह जब राजा कृष्णदेव राय टहलते हुए वहां पहुंचे तो उन्हें भी ऐसा ही महसूस हुआ, परंतु उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि आज तेनालीराम उनका अभिवादन क्यों नहीं कर रहा है। कुछ देर बाद राजा दोबारा चित्र के पास से गुजरे तो उन्हें लगा कि तेनाली अभी भी नहीं हिल डुल रहा है। तीसरी बार भी ऐसा ही हुआ। अब राजा गुस्से में आकर तेनाली को डांटने लगे, परंतु उन्हें यह देखकर हैरानी हुई कि वहाँ तेनाली नहीं बल्कि उसका चित्र रखा हुआ है। तेनालीराम से पूछने पर राजा को पता चला कि यह अद्भुत व सुंदर चित्र उसी चित्रकार ने बनाया है जिसे उन्होंने कल राजमहल से अपमानित कर बाहर निकाल दिया था। राजा ने चित्रकार को बुलाकर उसका सम्मान किया और एक थैला भरकर सोने के सिक्के देकर उसे पुरस्कृत किया। चित्रकार बहुत खुश हुआ और राजा को धन्यवाद देते हुए बोला, महाराज, यह सब तेनालीराम के कारण ही संभव हो सका है।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।